अच्छा, तो यहाँ पर देखिए कि मतलब फिर भी सही है, 97 से तो बड़ा है ना, और z की वैल्यू जो लास्ट है वो क्या थी, उल्टा देख गया तो
122 वो सही थी सर।
122 थी, तो ठीक है, फिर भी दोनों सूरतों में कंडीशन हमारी ट्रू हो रही है। तो हमारे पास आंसर आ रहा है 114
-30
माइनस 32, तो आंसर क्या आएगा, 114 में से 32 जाएंगे तो कैलकुलेट करते हैं ज़रा, 114 माइनस 32, 82 आंसर आ रहा है। ठीक है, 82 पे देखते हैं कौन सा लेटर आ रहा है,
82 4
कैपिटल आ रहा है। समझ में आ गई बात? तो फर्स्ट टाइम में जब लूप चलेगा तो वो जो पहले डिजिट को रीड करके आएगा उसको कन्वर्ट करेगा ये डेसिमल में, और फिर इस तरह ये लूप 17 बार जब चलेगा तो सॉरी चलेगा 6 4 10 बार, तो 10 बार में 10 के 10 लेटर को कैपिटल में कन्वर्ट कर देगा। और फाइनली जब ये कन्वर्ट करता जाए कर लेगा सबको, तो फिर हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर उसका आखिर में आउटपुट ले रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे देखो खाली माइनस नहीं कर रहा, माइनस के साथ वो असाइन भी कर रहा है। मतलब अगर मिसाल के तौर पे इसको हम यूँ समझते हैं कि फर्स्ट टाइम में यहाँ पर जो इसकी वैल्यू थी 1, क्या थी इसकी x की वैल्यू भी हमने निकाली थी ना, r की वैल्यू 114 थी, तो यहाँ पर मेमोरी में ऐसे लिखा हुआ था 114, r is equal to 114। जब लूप चला तो लूप ने 114 को रिप्लेस कर दिया किसके साथ, 82 पे, तो ऑटोमेटिकली अब कैपिटल R आ जाएगा। तो इस तरह वो रीअसाइनिंग सबको करेगा, और जब सबको रीअसाइन करके सबको कैपिटल कर देगा तो आखिर में हम उसका आउटपुट ले लेंगे। ठीक है, अब इसी चीज को मैं आगे वाला कोड नहीं दिखा रहा, आपने कन्वर्ट करना है कैपिटल से स्मॉल में। ठीक है, किससे कन्वर्ट करना है, कैपिटल से स्मॉल में।